अयुद्या से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है अयुद्या जन्बा थाना हैदर गंज छेत्र के गाउं में दिल दहला देने वाली खटना सामने आई है प्रेमिका के भाई ने प्रेमी को चाफू से हमला कर उतारा मौत की खार इस खटना के सुचना मिलते ही च्वित्रादिकारी बीकापूरवार समेद हैदर गंज बीकापूर तारूं की फोर्स गाउं में डेरा डाल दी है अयुद्या पुलस ने युवत के स्चाफ का पंचनावा करके पोस्मॉटम के लिए भेश दिया है चाकू मारने वाले आरोपी युवत की लगातार तलाश की जारी है जल्द ही गिरफतार कर लिया जाएगा आपको बता दे की मामला थाना हैदर गंज के भैरोपूर टिकरा गाउं का बताया जा रहा है आयोधिया जनपत थाना हैदर गंज चेतर के गाउं में दिल दला देने वाली खटना सामने आई है प्रेमिका के भाई ने प्रेमिको चाकू से हमला कर मौत की घाट उतार दिया इस घटना के सूचना मिलते ही चेतरा दिकारी बीकापूर वा समेथ हैदर गंज बीकापूर तारुन की फोर्स गाउं में डिर डाल दी है आयोधिया पुलिस ने युवक के स्चफ का पंच्रामा करके बोस मौटम के लिए भेश दिया है चाकू मारने वाले आरोपी युवक की लगतार तलाश की जारी है जल्द ही गिरफतार कर लिया जाएगा आपको बता दे कि मामला थाना है दर गंज के भैरोपूर टिक्रा गाउं का बताया जारा है जहां प्रेमी युवक पर प्रेमिका के भाई ने चाकू से हमला कर मौत के घाट उतार दिया इस घटना की सूचना जैसी ही पुलिस को मिली तो गाउं में पुलिस बल तैनाँथ कर दिया गया प्रेमी और प्रेमिका का परिवार गुजरात प्रदेश के सूरत में रहता है। पहुचने से पहले ही उसकी मौत हो गई। विकापूर सतियंद्र भूशर तिवारी ने ये बताया कि अभी तक मृतक के युवक के परिजनों की तरफ से कोई भी तहरीर नहीं मिली है। कि धाना शेत्र के अंतरगत ग्राम भैरो को टिकरा में प्रेम प्रसंद के जलते एक इवक ने दूसरे इवक को जो कतेत रूप से उसकी बहन का प्रेमी था उसको चाकू मार दिया। जिसे जिला अस्पताल में उसकी मृत्त हो गई है। अभी तक मृतक के परिजनों की तरफ से तहरीर प्राप्त नहीं हुई है। तहरीर प्राप्त होते ही मुकत्मा लिखा जाएगा। वाड़ी को पंचनामा करके कोश्टमार्टम के लिए और आवस्यक कारवाई के लिए विजवा दिया गया है। जिस लड़के ने चाकू मारा है। लगातार हम उसकी तलास कर रहे हैं। जल्द ही उसको पुलिस द्वारा गिरिपतार कर दिये गया।